हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग फंक्शन ख़त्म कर चुके हैं। ओके, फंक्शन जो भी जितने भी टाइप के होते हैं पार्ट्स थे उसको हमने एंड कर दिया है। अभी तक हमने C Language में 29 वीडियोज़ को अपलोड कर दिया है। तो अगर आपने उन सारे 29 वीडियोज़ को वॉच नहीं किया है तो पहले आप प्लीज़ उनको देख लो, तभी आपको पढ़ाया हुआ समझ में आएगा। और अगर आप मेरे से C Language सीख रहे हो तो आप प्लीज़ पूरा वीडियोज़ देखो। मैं आपको यार गारंटी देता हूँ कि आपको C Language बहुत अच्छी तरह से सीख जाओगे, है ना। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ। तो अपने कुछ वीडियोज़ में हमने फंक्शन में पढ़ाते समय क्या किया था कि चार टाइप के फंक्शन बताए थे, है ना, based on arguments and return type. तो ये चारों टाइप के हमने फंक्शन सीखे थे और जिनमें हमने क्या किया था, addition, subtraction, multiplication and division, ये सारे फंक्शन यहाँ पर डिफाइन किए थे। एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन को परफॉर्म करने के लिए, और उनको हमने इस तरह से डिक्लेयर भी किया था। तो ये है फंक्शन डिक्लेरेशन और यहाँ पर हमने फंक्शन को डिफाइन किया है। चलिए हम उन्हीं फंक्शन का यूज करके कुछ हम लोग क्या करते हैं, सिंपल सा एक अच्छा प्रोग्राम लिखने की कोशिश करते हैं। उससे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं एक फंक्शन बनाता हूँ मीनू नाम से और इसका मैं रिटर्न टाइप रख रहा हूँ इंट, मतलब ये फंक्शन इंट टाइप की वैल्यू को रिटर्न करेगा। और इसके पैरेंथेसिस में हमने कुछ भी फॉर्मल आर्गूमेंट्स नहीं बनाया है, इसका मतलब कि मैं इसमें कोई भी आर्गूमेंट पास नहीं करूँगा फंक्शन को कॉल करते समय। तो मैंने यहाँ पर लिखा 1 add two number, add two number, इस तरह से हमने मैसेज दे दिया। उसके बाद मैं यहाँ से क्या करता हूँ, इसको मैं अगर आपने हमारा पुराने कुछ वीडियोस देखे हैं जहाँ पर हमने अच्छे अच्छे प्रोग्राम लिखे थे तो डेफिनेटली आपको ये मेरी बात समझ में आएगी मैं क्या कर रहा हूँ। मैं 2 नंबर चॉइस पे कर देता हूँ सब्ट्रैक्ट 2 नंबर, और 3 नंबर पे मैं कर देता हूँ मल्टीप्लिकेशन, 4 नंबर पे मैं कर देता हूँ डिवीजन, और फिफ्थ में कर देता हूँ एग्जिट। अभी आपको नहीं समझ में आ रहा, कोई बात नहीं। और इसमें मैं कर देता हूँ simple enter your choice. Basically मैं एक मीनू फंक्शन बना रहा हूँ, है ना। तो क्या होगा, जो भी यूजर अपनी चॉइस इंटर करेगा, यूजर 1 2 3 4 5 में से कुछ भी इंटर करेगा, तो जिसको मैं क्या करूँगा, स्कैनफ की सहायता से %d लगा करके एड्रेस ऑफ चॉइस, चॉइस नाम का वेरिएबल मैं बना के उसमें स्टोर कर लूँगा। मैं इस चॉइस वेरिएबल को यहाँ पर डिक्लेयर कर दे रहा हूँ। जो भी चॉइस में आएगा उसको मैं यहाँ से सिंपली रिटर्न कर देता हूँ CHO choice को, है ना। अब मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं मेन फंक्शन में आता हूँ, यहाँ पर कोडिंग करता हूँ। तो अगर मुझे एडिशन सब्ट्रैक्शन मल्टीप्लिकेशन परफॉर्म करना है तो उसके लिए मैं सबसे पहले एक इनफाइनाइट लूप लगा लेता हूँ। ओके यार, I hope कि आपने दो प्रोजेक्ट जरूर देखे होंगे जो हमने बैंक को मैनेज करने के लिए बनाया था और एक हमने आपको गेम बनाया था, number guessing game, guess the number game. वो बहुत अच्छा प्रोग्राम था जिसमें हमने बहुत कुछ सीखा था, है ना। तो हमने यहाँ पर किया क्या है, देखिए कि हमने एक इनफाइनाइट लूप लगा दिया है वाइल। यहाँ पर इधर क्या आ रहा है भैया, WHILE होगा वाइल, है ना। तो इस तरह से हमने इनफाइनाइट लूप लगा दिया। हमने इनफाइनाइट लूप इसलिए लगा दिया ताकि ये बार बार रिपीट होता रहे, है ना। अगर मैं इनफाइनाइट लूप नहीं लगाऊंगा, प्रोग्राम को रन करूंगा तो प्रोग्राम रन करके एंड हो जाएगा, है ना। तो दूसरी बार मुझे अगर कोई ऑपरेशन परफॉर्म करना है तो मुझे फिर से प्रोग्राम को रन करना पड़ेगा, है ना। अच्छा, मैं क्या करता हूँ, अब मैं यहाँ पर ना स्विच लगाता हूँ, स्विच लगाता हूँ और स्विच के अंदर यहाँ पैरेंथेसिस में मैं मीनू फंक्शन को कॉल करता हूँ। ध्यान से देखना मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने स्विच के अंदर मीनू फंक्शन को कॉल किया तो जैसे ही मेन फंक्शन का एग्जीक्यूशन एंड होगा तो ये इनफाइनाइट लूप है, सिस्टम सीएलएस चलेगा, जो भी प्रीवियस होगा वो क्लियर हो जाएगा। उसके बाद स्विच का एग्जीक्यूशन होगा तो स्विच के अंदर हमने मीनू फंक्शन को कॉल किया। तो मीनू फंक्शन जब कॉल होगा तो प्रिंटफ की वजह से ये सारी चीज़ें एज it is print हो जाएंगी। तो यूजर क्या करेगा, अपनी चॉइस को इंटर करेगा। यूजर 1 इंटर करेगा ऐड के लिए, 2 इंटर करेगा सब्ट्रैक्ट के लिए, 3 मल्टीप्लिकेशन, 4 डिवीजन के लिए, और 5th choice inter करेगा एग्जिट के लिए। क्योंकि ये इनफाइनाइट लूप है तो ये प्रोग्राम हमेशा रन होता रहेगा ऐसे घूम घूम करके। तो जब तक यूजर अपना operation addition multiplication division subtraction करना चाहता है वो करे, लेकिन जब उसका मन खत्म हो जाए कि अब वो प्रोग्राम को एंड करना चाहता है तो वो 5 चॉइस इंटर करेगा, तो एग्जिट वाला हम लोग कोडिंग करेंगे। और जो भी यूजर यहाँ से चॉइस इंटर करेगा वो चॉइस नाम के वेरिएबल में जाएगी और ये यहाँ से रिटर्न हो रहा है। इसका मतलब यहाँ मीनू की जगह पर वो आने वाला है जो इस फंक्शन से रिटर्न होगा। इस फंक्शन से क्या रिटर्न होगा, जो भी यूजर अपनी चॉइस इंटर करेगा, यानी कि 1 2 3 4 5 में से कुछ भी रिटर्न होके यहाँ पर आने वाला है कि नहीं। तो ये आने वाला है, तो उसको मैं क्या करूँगा, मैं केस बना के हैंडल करूँगा। अब आपको स्विच के बारे में पता है, इनफाइनाइट लूप के बारे में पता है, लेकिन उसको यूज करना आपको अब सीखना पड़ेगा। तो हमने 5 केस बना लिए। 5 ही केस क्यों हमने बनाए? क्योंकि हमारे पास यहाँ पर 5 चॉइस है, तो यूजर 5 ऑपरेशन परफॉर्म कर सकता। अगर इसके अलावा यूजर कोई और इंटर करता है तो ये डिफ़ॉल्ट वाला आ जाएगा, है ना। तो सिंपली मैं यहाँ पर मैसेज दे देता हूँ, लाइन चेंज इनवैलिड चॉइस से, है ना। और उसके बाद मैं लगा देता हूँ ब्रेक, इस तरह से। अब आप बताओ कि अगर यूजर 1 चॉइस इंटर करता है, इसका मतलब वो एडिशन परफॉर्म करना चाहता है। तो यहाँ पर केस 1 में मुझे एडिशन का कोड लिखना है और एडिशन परफॉर्म करने के लिए हमने तो फंक्शन बनाया है, ये वाला फंक्शन। तो सिंपली मुझे इस फंक्शन को वहाँ पर चॉइस 1 में कॉल कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर क्या किया, फंक्शन को कॉल और उसके बाद ब्रेक, खत्म। यानी कि जब भी यूजर 1 इंटर करेगा तो वो एडिशन परफॉर्म कर लेगा। इसी तरह से अगर यूजर 2 इंटर करता है तो सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन के लिए भी हमने एक फंक्शन बनाया है सब नाम से, और इस फंक्शन को भी जब दूसरे चॉइस में मैं क्या करूँगा, कॉल कर लूँगा और उसके बाद ब्रेक लगा दूंगा, है ना। तीसरा चॉइस क्या है, मल्टीप्लिकेशन। अब मल्टीप्लिकेशन ये फंक्शन यहाँ पर है, तो मल्टीप्लिकेशन जब मैं फंक्शन को कॉल करूँगा तो मुझे 2 आर्गूमेंट पास करने पड़ेंगे। तो मुझे 2 आर्गूमेंट पास करने पड़ेंगे तो मुझे 2 नंबर इनपुट कराना पड़ेगा। तो मैं मेन फंक्शन में क्या करता हूँ, ए एंड बी नाम से 2 वेरिएबल बना लेता हूँ और केस 3 में आने के बाद मैं यहाँ पर प्रिंटफ लिखूंगा। क्या लिखूंगा प्रिंटफ में, enter two number for multiplication, ताकि पता रहे ना कि हम लोग किसके लिए वैल्यू इंटर कर रहे हैं। फिर मैं यहाँ से लगा लूँगा स्कैनफ वैल्यू को रीड करने के लिए 2% d address of A comma address of B। और फिर उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन को कॉल करके ए कामा बी को पास कर देंगे। तो जो ए और बी की वैल्यू पास होगी वो कहाँ आएगी, मल्टीप्लिकेशन में, और इस लाइन के चलने की वजह से मल्टीप्लिकेशन हमारा प्रिंट हो जाएगा। और इसके बाद हम लोग लगा देंगे ब्रेक, है ना, इस तरह से। उसके बाद हम लोग देखते हैं फोर्थ जो चॉइस है, फोर्थ चॉइस में क्या है, डिवीजन है। तो डिवीजन फंक्शन आप देखो यहाँ पर मुझे 2 आर्गूमेंट पास करने पड़ेंगे और वो वैल्यू रिटर्न भी कर रहा है, तो फिर से मुझे 2 नंबर को इनपुट कराना पड़ेगा। तो मैं यही दोनों लाइन यहाँ से कॉपी करके यहाँ पर मैं उसको पेस्ट कर लेता हूँ और इंटर टू नंबर फॉर किसके लिए, डिवीजन के लिए, है ना। और यहाँ पर इसके बाद स्कैनफ आ जाएगा, डिवीजन फंक्शन को कॉल करके ए कामा बी हम लोग पास करेंगे। लेकिन यहाँ पर डिवीजन का जो रिजल्ट होगा वो रिटर्न होके आएगा, क्योंकि डिवीजन फंक्शन रिटर्न कर रहा है वैल्यू को, तो जो डिवीजन का रिजल्ट होगा वो रिटर्न होगा। रिटर्न होके कहाँ जाएगा, जहाँ से फंक्शन कॉल हुआ, यानी कि इस हाईलाइटेड एरिया में ए और बी का डिवीजन का रिजल्ट आने वाला है। तो मैं इसी को प्रिंट कर देता हूँ। मैं क्या लिखता हूँ, प्रिंट ऑफ, नहीं तो पहले मैं एक काम कर लेता हूँ, ये डिवीजन का जो आंसर है इसको स्टोर करने के लिए मैं एक रिजल्ट नाम से वेरिएबल बना लेता हूँ और इस रिजल्ट नाम के वेरिएबल में यहाँ पर मैं इसको स्टोर कर लेता हूँ, है ना। और उसके बाद इस रिजल्ट की वैल्यू को मैं प्रिंट कर देता हूँ, लाइन चेंज, और मैं यहाँ पर लिखूँगा division of percent d and percent d is percent d, है ना। और यहाँ पर a comma b comma result की वैल्यू, है ना, ऐसे ही तो करेंगे। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, ब्रेक लगा देंगे। तो इस तरह से हमने क्या किया, डिवीजन भी परफॉर्म कर लिया। अब फिफ्थ चॉइस में अगर यूजर फिफ्थ चॉइस इंटर करता है तो मुझे इस इनफाइनाइट लूप को ब्रेक करना। देखिए अब ये इनफाइनाइट लूप है ना, तो ये बार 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 रिपीट होता रहेगा, मीनू फंक्शन बार बार कॉल होगा, तो यूजर बार बार अपनी चॉइस इंटर कर करके कर करके ऑपरेशन को परफॉर्म करता रहेगा। लेकिन अगर यूजर जब ये इनफाइनाइट लूप है तो ये इंड नहीं होगा, तो जब यूजर 5 चॉइस इंटर करेगा इसका मतलब वो प्रोग्राम को इंड करना चाहता है। तो केस 5 में आने पर मुझे कुछ इस तरह से कोडिंग करना है कि मेरा स्विच भी ब्रेक हो जाए, इनफाइनाइट लूप, मेन हमारा टारगेट है इस इनफाइनाइट लूप को ब्रेक करना। ये क्या है, ये है एंड ऑफ इनफाइनाइट लूप, है ना। और ये क्या है, ये है एंड ऑफ स्विच है। तो स्विच को तो हमारे जो स्विच के अंदर ब्रेक लग रहे हैं वो ब्रेक कर देंगे, है ना। तो केस 5 में अगर मैं ब्रेक लगाऊंगा तो ये वाला ब्रेक क्या करेगा, हमारे स्विच को ब्रेक करेगा। लेकिन जब ये वाला ब्रेक चल रहा है यानी केस 5 चल रहा है तो ये लूप भी ब्रेक होना चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, उसको सिंपल एक मैं क्या करता हूँ, एक वेरिएबल बनाता हूँ, लेट से break infinite loop equal to 0 करता हूँ। एक वेरिएबल बनाया, उसकी वैल्यू 0 है, और जैसे ही अगर केस 5 इंटर होता है तो उसकी वैल्यू मैं चेंज करके 1 कर देता हूँ। तो इस वेरिएबल की वैल्यू 0 रहेगी जब तक यूजर केस 5 इंटर नहीं करता, यानी कि 5 चॉइस इंटर नहीं करता। और जैसे ही 5 चॉइस इंटर करेगा तो इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी और ब्रेक चलेगा। ब्रेक चलने पर ये स्विच ब्रेक होगा और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यहाँ पर आएंगे और इसके नीचे चेक करेंगे, इफ़ इस वेरिएबल की वैल्यू अगर 1 है तो मुझे लूप को ब्रेक करना है, तो एक ब्रेक मैं और चला दूंगा। तो जब इस वेरिएबल की वैल्यू 1 हो जाएगी तो ये ब्रेक चलेगा, और अगर ये वाला ब्रेक चला तो ये वाला ब्रेक इस लूप को ब्रेक करेगा, है ना। लूप को हम कैसे ब्रेक करते हैं, ब्रेक का ही तो यूज करके कीवर्ड का करते हैं। ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि इनफाइनाइट लूप किस तरह से बनाते हैं, उसको किस तरह से ब्रेक करते हैं, है ना। तो जब यूजर 5 चॉइस इंटर करेगा तो हमारा लूप क्या होगा, ब्रेक हो जाएगा। और हमारा लूप यहाँ से ब्रेक हो गया तो मैं यहाँ पर एक प्रिंटफ दे देता हूँ लूप के बाद, क्या, thanks for using our calculator, हो गया। बस ज़्यादा 3-5 नहीं करेंगे यहाँ पर, सिंपल सा मैसेज। और इसके बाद भी मैं गेट CH लगा देता हूँ ताकि हमारी स्क्रीन रुकी रहे और मैं ये वाला मैसेज देख पाऊँ, है ना। और फिर जैसे मैं की प्रेस करूँगा हमारा ये प्रोग्राम एंड हो जाएगा। तो इस तरह से हमने एक सिंपल सा प्रोग्राम बना लिया है, है ना। अब मैं इस प्रोग्राम को रन करता हूँ, अगर कुछ एरर होगा तो हम लोग एरर को दूर करेंगे। नहीं है एरर, क्या बात है। अब क्योंकि मैं प्रोग्रामिंग बहुत दिन से कर रहा हूँ इसलिए एरर नहीं है। चॉइस के बाद मैं यहाँ पर कॉलन लगा के थोड़ी सी स्पेस दे देता हूँ। मैंने इस प्रोग्राम को रन कर दिया और ये देखिए कह रहा इंटर, सब कुछ है, है ना। तो अभी क्या हो रहा है, प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन को क्या आप समझ पा रहे हैं? पहले सिस्टम CLS चला होगा, सब कुछ क्लियर, उसके बाद ये मीनू फंक्शन कॉल हो रहा है। जब मीनू फंक्शन कॉल हुआ तो ये सारी चीज़ें हम लोगों को मिल रही हैं। कह रहा है इंटर your choice, जैसे ही मैं चॉइस इंटर करूँगा वो चॉइस इस चॉइस नाम के वेरिएबल में जाएगी और वो रिटर्न होगी। रिटर्न होने के बाद वो कहाँ पर आएगा, यहाँ पर आएगा और केस से मैचिंग होगी। तो जो भी केस हमने इंटर किया होगा यहाँ पर चॉइस, वही ऑपरेशन परफॉर्म होगा। चलिए मैं 1 इंटर करता हूँ। जैसे ही हमने 1 इंटर किया तो वो ऐड फंक्शन कॉल होगा। देखिए मैंने इंटर कर दिया, ऐड फंक्शन कॉल हो गया, करा इंटर टू नंबर। ये बहुत अच्छा मैसेज नहीं है, मैं इसको कट करता हूँ। मैं ऐड फंक्शन में जाने के बाद क्या बोलूँगा, enter two number for addition, तब आपको ज़्यादा समझ में आएगा, है ना। उसी तरह से enter two number for SUBTRACTION subtraction, है ना। और मल्टीप्लिकेशन डिवीजन के लिए तो हमने लिखा ही था। मैं फिर से प्रोग्राम को रन करता हूँ, मैं केस 1 इंटर करता हूँ। देखिए कह रहे enter two number for addition, यानी कि ऐड फंक्शन चल रहा है। तो हमें 2 नंबर इंटर करना है, मैं इंटर करता हूँ 4 एंड 5। देखिए क्या कह रहा है, sum of 5 and 4 is 9। इस टाइम पर क्या आप बता सकते हो कौन सी वाली लाइन एग्जीक्यूट हो रही है?
अगर आपने इस टाइम पर बता दिया कौन सी वाली लाइन एग्जीक्यूट हो रही है तो मैं आपको समझ लूँगा कि हाँ आपको प्रोग्राम समझ में आया है। चलिए मैं बताता हूँ। जब इस फंक्शन को कॉल किया गया तो इस फंक्शन का काम एंड हो गया। जब ये मैसेज प्रिंट हुआ, देख लो ये वाला मैसेज जो है ऐड फंक्शन के अंदर यहाँ पर प्रिंट है, यानी कि ये फंक्शन का काम एंड हो चुका है। जब इस फंक्शन का काम एंड हो गया तो क्या चला होगा, ये ब्रेक चला होगा। ब्रेक चला होगा तो ये स्विच ब्रेक हो गया होगा, यानी कि ये स्विच के बाहर आ गए और इस टाइम पर गेट CH चल रहा है, है ना। इस टाइम पर क्या चल रहा है, गेट CH चल रहा है। और जैसे ही मैं कोई की प्रेस करूंगा गेट CH का काम एंड हो जाएगा, है ना। गेट CH का काम जैसे ही एंड होगा तो ये कोड एग्जीक्यूट होगा, उसके बाद तुरंत बाद इनफाइनाइट लूप फिर से स्टार्ट होगा, तो ये सिस्टम CLS चलेगा। सिस्टम CLS चलेगा तो ये सारी चीज़ जो भी आपको दिख रही है, ये सारी चीज़ें इरेस हो जाएंगी, सब कुछ इरेस होगा। लेकिन आपको ऐसा लगेगा देखना कि इतना इरेस हो रहा है, ये वाला इरेस नहीं होगा, आपको ऐसा फील आएगा। लेकिन आपको पता है कि जब सिस्टम CLS चलेगा तो ये पूरा पूरा इरेस होगा। और सिस्टम CLS चलने के तुरंत बाद ये मीनू फंक्शन फिर से कॉल हो जाएगा, तो इतना मैसेज मुझे फिर से मिलेगा। समझ में आ रहा है? चलिए मैं की को प्रेस करता हूँ, ये देखिए ब्लिंक हुआ था ना, तो पूरा पूरा इरेस हुआ और फिर से स्विच के अंदर मीनू कॉल हो गया, इसलिए ये फिर से प्रिंट है। अब आप यहाँ पर अगर 2 चॉइस इंटर करेंगे तो सब्ट्रैक्शन के लिए मैं इंटर करता हूँ 5 and 3, कह रहा है सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन तो प्रिंट हुआ ही नहीं। ओके, सब्ट्रैक्शन के लिए भी हमने क्या किया था, वैल्यू को रिटर्न किया था ना, तो सब्ट्रैक्शन के लिए भी यहाँ वैल्यू रिटर्न हो रही है। तो मैं क्या करता हूँ, उसी रिजल्ट वेरिएबल में इसको भी स्टोर कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं सिंपल सा एक मैसेज प्रिंट कर दूंगा। कौन वाला, सब्ट्रैक्शन, और यहाँ पर %d %d ए और बी तो मुझे मिलेगा नहीं, तो सिर्फ रिजल्ट प्रिंट करते हैं, सब्ट्रैक्शन is %d। Okay, इस तरह से, है ना। फिर से मैं प्रोग्राम को रन कर देता हूँ। सब्ट्रैक्शन भी वैल्यू को रिटर्न कर रहा था, प्रिंट नहीं कर रहा था, इसलिए वो प्रिंट नहीं। मैं 2 इंटर करता हूँ, कह रहा है इंटर 2 नंबर 5 and 3, देखिए सब्ट्रैक्शन is 2। जैसे ही मैं कोई की प्रेस करूँगा ये सब कुछ इरेस होगा और मीनू फंक्शन कॉल होने की वजह से फिर से ये हमें मिलेगा। ये देखो, फिर हम लोग कर लेते हैं मल्टीप्लिकेशन 5 and 4, देखिए मल्टीप्लिकेशन 20, फिर से कर लेते हैं डिवीजन, एंड मैं डिवीजन के लिए कर लेता हूँ 15 and 5 का डिवीजन। डिवीजन के लिए मैंने पहले मैं 4 चॉइस इंटर करता हूँ, फिर मैं इंटर करता हूँ 15 and 5, देखिए डिवीजन is 3।
तो इस तरह से आप काम अपना कर सकते हो। अब 5 चॉइस इंटर करने पर देखिए हमारा ये कह रहा है thanks for using our calculator और हमारा प्रोग्राम इंड हो गया। तो दोस्तों I hope कि आपको ये प्रोग्राम समझ में आया होगा। मैं आपको पूरा प्रोग्राम एक बार दिखा दे रहा हूँ धीरे धीरे। आप चाहें तो इसको नोट कर सकते हैं, नहीं तो मैं आपको कमेंट सेक्शन में भी ये कोड प्रोवाइड कर दूंगा, तो कमेंट सेक्शन से भी आप इस कोड को प्राप्त कर सकते हो। और अगर आप बिगिनर हो दोस्तों तो I hope कि आपको ये समझ में आया होगा, क्योंकि ये चीज़ें आगे ना बहुत ज़्यादा यूज होने वाली हैं। क्या ये चीज़ें आगे बहुत ज़्यादा यूज होने वाली हैं। जो आप तो ये हमारा कोडिंग है, जो ये कोड आप यहाँ पर इस तरह से देख रहे हो ना, इन्फाइनाइट लूप लगा के, सिस्टम सिलेस लगा के, स्विच लगा के, मीनू का यूज़ करके ना, ये सारी चीज़ें डेटा स्ट्रक्चर जब आप पढ़ोगे तो बहुत यूज होता है, है ना। तो आप ना एक काम करो, अगर आप C Language पहली बार पढ़ रहे हो, C Language आपकी पहली लैंग्वेज है, तो आप C Language को अच्छी तरह से पढ़ो और उसके बाद हमारे चैनल से डेटा स्ट्रक्चर भी पढ़ो। आप क्या करो, मेरे चैनल पे आओ और देखो डेटा स्ट्रक्चर पर हमने वीडियोस बहुत ज़्यादा अपलोड कर दिए हैं। आपको पूरी प्लेलिस्ट चाहिए तो आप यहाँ पर प्लेलिस्ट में आओ। प्लेलिस्ट में आने के बाद आप data structure and algorithm using C language 2020 इसको क्या करो, एक्सेस करो। यहाँ से व्यू फुल प्लेलिस्ट में क्लिक कर दो तो यहाँ पर ये सारे वीडियोस आ जाएंगे। इन सारे वीडियोस को आपको शुरू से देखना है और पूरा लास्ट तक देखना है। अभी तक हमने 87 वीडियोस को अपलोड किया है। अभी इसमें बहुत ज़्यादा वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ, डेली मैं अपलोड करता हूँ। ओके, ये इतना अच्छा कोर्स हमने डिज़ाइन किया है बिगिनर के लिए डेटा स्ट्रक्चर। आप एक बार वीडियोस को देख लेना बस, आप खुद कहोगे कि ये बहुत अच्छा कोर्स है और आपको कोई डाउट आएगा ही नहीं, क्योंकि इस ढंग से हमने इसको एक्सप्लेन, एक बार पूरा वीडियोस को देखना, बिलीव मी हमने बहुत कुछ एक्सप्लेन किया है यार। तो I hope कि आप इसको एक्सेस कर ही लोगे अगर आपको पढ़ना है तो। तो I hope ये भी यार कि आपको ये वाला भी प्रोग्राम समझ में आया हो। So thank you so much, bye bye.